Welcome to Learningchemistry with S K Verma. Students, हमारे चैनल पे हम लोग स्टीरियो केमिस्ट्री की वीडियो सीरीज कर रहे हैं जिसमें स्टीरियो केमिस्ट्री के सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को डिस्कस कर रहे हैं। स्टीरियो केमिस्ट्री में आज मैं लाया हूं आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, और उसे शुरू करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो Learningchemistry with S K Verma channel को subscribe कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकें। वीडियोस को like कीजिए, comment कीजिए। तो चलिए बिना टाइम गंवाए शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक। आज जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है R S nomenclature. R S nomenclature enantiomers का एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन बताने में यूज होता है। इससे हम लोग उनका एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन है वो इंडिकेट करते हैं कि उनका एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन क्या है। जैसा कि हमने पिछले वीडियोस में देखा है कि डीएल कॉन्फ़िगरेशन से हम लोग रिलेटिव कॉन्फ़िगरेशन बताते हैं, उसी तरह से R S nomenclature से हम लोग एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन को इंडिकेट करते हैं। R S nomenclature का टॉपिक काफी बड़ा है, इसलिए इस पूरे टॉपिक को हम लोग तीन डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड करके पढ़ेंगे, यानी कि हम इसके तीन वीडियोस में इस पूरे टॉपिक को कवर करेंगे। तो पहले पार्ट में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं what is R S nomenclature, its significance, R S nomenclature हम लोग क्यों पढ़ते हैं, इसका क्या इंपॉर्टेंस है, और R S nomenclature असाइन करने का जो मेथड है, how to assign R S nomenclature, उस मेथड को हमने दो वीडियोस में डिवाइड किया है। उसका पार्ट वन हम लोग यहां पर डिस्कस करेंगे। इसी के साथ हम लोग अगले वीडियो में पार्ट टू में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं how to assign R S nomenclature का बचा हुआ हिस्सा हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। और इसके बाद में पार्ट थ्री बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है आपके लिए, जिसमें हम लोग R S nomenclature, किसी भी मॉलिक्यूल का R S nomenclature असाइन करते हैं तो कौन-कौन सी ट्रिक्स है उसके लिए, वो सारी ट्रिक्स हम लोग पार्ट थर्ड में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पार्ट वन से, और हम लोग स्टार्ट करते हैं R S nomenclature है क्या, उसका इंपॉर्टेंस क्या है और R S nomenclature किस तरह से असाइन करते हैं। अब बात करते हैं R S nomenclature की। उससे पहले मैं आपको बता दूं एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन होता क्या है, इसकी हम लोग पिछले वीडियोस में भी बात कर चुके हैं। आप ऊपर आ रहे आई बटन में पिछले वीडियो का लिंक यहाँ पर दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर के आप पूरी वीडियो सीरीज देख सकते हैं। तो एक्चुअल जो एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन होता क्या है, एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन किसी भी एनांसियोमर में या कायरल मॉलिक्यूल में कायरल सेंटर से जो चार ग्रुप जुड़े हुए हैं उनका स्पेस में एक्चुअल अरेंजमेंट क्या है, मतलब स्पेस में कौन सा ग्रुप किसके लेफ्ट में है किसके राइट में है, ये एक्चुअल पोजीशन उनकी क्या है, उस actual arrangement of the groups about the chiral और एसिमेट्रिक सेंटर, उसे हम बोलते हैं एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन। तो हम R/S Nomenclature से क्या बताते हैं, एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन कह दीजिए आप, या आप कह सकते हैं actual arrangement of groups around the chiral centre, ये दोनों एक ही चीज है। अब बात करते हैं R/S Nomenclature की। R/S Nomenclature किन्होंने दिया था? तीन साइंटिस्ट थे, कान, इंगोल्ड, प्रीलोग ने, और इसीलिए इसका एब्रीविएशन है सीआईपी सिस्टम। इसे हम सीआईपी सिस्टम भी कहते हैं, कान, इंगोल्ड, प्रीलोग। और इन्होंने सबसे पहले आ, ये बताया था R/S Nomenclature, इसके रूल्स दिए थे, और इन्होंने सबसे पहले ये बताया था कि किस तरह से कायरल सेंटर का एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन हम लोग इंडिकेट कर सकते हैं R/S Nomenclature के थ्रू। तो आर और एस इनके मीनिंग क्या है? आर और एस ये दोनों ही जो लेटिन वर्ड हैं रेक्टस और सिनिस्टर, इनसे लिए गए हैं। अब रेक्टस का मीनिंग क्या है, आप याद रखिएगा इसको, राइट हैंडेड या फिर क्लॉकवाइज। और सिनिस्टर जो लेटिन वर्ड है उसका मीनिंग क्या है, लेफ्ट हैंडेड या फिर एंटी क्लॉकवाइज। इन टर्म्स को आप याद रखिएगा कि आर जो रेक्टस लेटिन वर्ड से लिया गया है उसका मीनिंग राइट हैंडेड और क्लॉकवाइज है, एस सिनिस्टर से लिया गया है जिसका मतलब है लेफ्ट हैंडेड या एंटी क्लॉकवाइज। अब हम लोग R/S Nomenclature की जरूरत क्या पड़ी इसकी बात करते हैं। भाई आरएस जो नोमेनक्लेचर है उसका इंपॉर्टेंस क्या है, वो इंपॉर्टेंस आपको यहां पर इस एग्जांपल से पता लग जाएगा। यहां पर थैलिडोमाइड एक कंपाउंड है जिसके दोनों एनांसियोमर यहां पर दिखाए हुए हैं, एक आर है और एक एस है। अब इनमें से जो एस एनांसियोमर हैं दैट कोजेज बर्थ डिफेक्ट, यदि एस एनांसियोमर का S enantiomer birth defect create करता है, जबकि जो आर एनांसियोमर है वो मॉर्निंग सिकनेस का जो ट्रीटमेंट होता है उसमें यूजफुल है। देखिए दोनों की जो प्रॉपर्टीज हैं वो कितनी ऑपोजिट है, एक से डिजीज हो रहा है, एक एक डिजीज के ट्रीटमेंट में यूजफुल है। अगला एग्जाम्पल देखते हैं, वो हमें बताएगा R/S Nomenclature की इंपॉर्टेंस। यहां पर ये नाम तो आपने काफी सुना होगा, आइबुप्रोफेन।
आइबुप्रोफेन जिसे हम लोग बॉडी पेन में, बॉडी पेन में, सिर दर्द में इस तरह से हम लोग यूज लेते हैं आइबुप्रोफेन, इसके दो एनांसियोमर यहाँ दिए हुए हैं, एस और आर। अब जो एस फॉर्म है इसकी, जो एस फॉर्म जो कि डेक्स्ट्रोरोटेटरी फॉर्म है, वो ही फार्मो, फार्माकोलॉजिकल एक्टिव है, मतलब वो मेडिसिन का काम करती है। कौन? एस फॉर्म। जबकि जो आर फॉर्म है उसमें ऐसी कोई प्रॉपर्टी नहीं होती, एंटी इन्फ्लेमेटरी इफेक्ट की कोई प्रॉपर्टी नहीं होती कि वो सिरदर्द को या बॉडी पेन को कम करे, ऐसा कुछ नहीं होता। तो देखिए एनांसियोमर हैं, मतलब इनकी स्ट्रक्चर ऑलमोस्ट सेम है, इनके प्रॉपर्टीज सेम है, फिजिकल प्रॉपर्टीज सेम है, फिर भी इनका आ, जो ये डिफरेंट स्टीरियो आइसोमर है क्योंकि इनका कॉन्फ़िगरेशन अलग है, इनका एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन अलग है। तो वो जो एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन से इनकी जो बायोलॉजिकल एक्टिविटी है वो चेंज हो गई। एस जो फॉर्म है वो मेडिसिन का काम कर पा रही है, लेकिन आर फॉर्म ऐसा कुछ नहीं करती। इसी तरह से एक और अच्छा एग्जांपल बताता हूं, लिमोनिन। लिमोनिन कंपाउंड के दोनों एनांसियोमर आपके सामने है। ये जो दोनों एनांसियोमर है उनमें से एस जो एनांसियोमर है वो लेमन्स में होता है, और लेमन की जो स्पेशल ओडोर होती है, नींबू की जो एक विशेष खुशबू होती है, उसके लिए यही ऑर्गेनिक कंपाउंड जिम्मेदार है। ये जो एस फॉर्म है लिमोनिन की वो जिम्मेदार है। और आर फॉर्म किन में होती है? आर फॉर्म होती है ऑरेंज में, और ऑरेंज की जो एक विशेष ओडोर होती है, खुशबू होती है, उसके लिए लिमोनिन की जो आर फॉर्म है, आर एनांसियोमर है, वो उसके लिए जिम्मेदार है। तो यहाँ पर आपको पता चल गया होगा कि किसी भी एनांसियोमर का आर फॉर्म या एस फॉर्म हमें पता होना कितना जरूरी है, क्योंकि आर और एस फॉर्म होने से ही उनकी प्रॉपर्टीज, उनके यूजेस ये डिसाइड हम कर पा रहे हैं। इसी में एक एग्जांपल और देखते हैं, इथेम्बुटोल। इसके जो एस एस फॉर्म है वो ट्यूबरकुलोसिस के ट्रीटमेंट में यूज होती है, जबकि इसकी आर आर फॉर्म है दैट कॉजेज ब्लाइंडनेस, वो ब्लाइंडनेस क्रिएट करती है और ये ट्यूबरकुलोसिस के ट्रीटमेंट में यूज होती है। ये देखिए दोनों एनांसियोमर हैं लेकिन इनकी प्रॉपर्टीज में कितना डिफरेंस है। तो हमें पर्टिकुलर एनांसियोमर को पहचानना आना चाहिए, और वो हम कैसे पहचान सकते हैं? वो उसके एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन से पहचान सकते हैं कि वो आर आर है, इसका मतलब वो हमारे लिए यूजफुल नहीं है, वो हार्मफुल है, वो ब्लाइंडनेस क्रिएट कर सकता है, जबकि जो एस एस फॉर्म है वो ट्यूबरकुलोसिस के ट्रीटमेंट में यूज होती है। अब एक बहुत ही फेमिलियर एग्जांपल आपको यहाँ बताता हूँ, लीवोसिट्रेजिन। ये एलर्जिक जो जितनी भी डिजीज होती हैं उनमें यूज ली जाती है, और आ, सर्दियों में हम लोग जुकाम वगैरह के ट्रीटमेंट में भी जितनी भी टेबलेट्स लेते हैं सब में सिट्रेजिन होता है। सिट्रेजिन की अलग से भी छोटी-छोटी टेबलेट्स आपने देखी होगी जो हम लोग जुकाम जब होता है वो यूज लेते हैं। तो ये जो सिट्रेजिन होता है आप इसका नाम पढ़िएगा, ये लीवोसिट्रेजिन है। लीवो का मतलब कौन सा लीवो, ये अब आप समझ गए होंगे कि ये डेक्स्ट्रो लीवो वाला लीवो है। ये लीवो ये बता रहा है कि इस सिट्रेजिन के जो लीवो रोटेटरी एनांसियोमर है वो ही यहाँ पर मेडिसिन का काम कर रहा है, जो डेक्स्ट्रो फॉर्म है वो यहाँ पर काम नहीं कर रही। तो किसी भी एनांसियोमर का लीवो या डेक्स्ट्रो पता होना या फिर उसका आर या वो एस है ये पता होना बहुत ही जरूरी है। इसीलिए आर और एस Nomenclature का इंपॉर्टेंस है, इसीलिए हम इसको पढ़ते हैं और सीखते हैं। अब R/S Nomenclature से रिलेटेड मैं आपको दो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने वाला हूं, आपको इन्हें याद रखना है और इन्हें समझना है, ये हमारे बहुत काम आने वाले हैं। पहला जो पॉइंट है वो ये कहता है कि किसी भी कंपाउंड, कोई भी कंपाउंड जिनमें, जिसमें एक एसिमेट्रिक सेंटर या एक कायरल सेंटर हो, एक कायरल सेंटर वाले कंपाउंड्स में हमेशा एक एनांसियोमर यदि आर है तो दूसरा एनांसियोमर हमेशा एस होगा। मतलब दो एनांसियोमर में एक आर होगा तो दूसरा इसेंशियली एस ही होगा। ये पहला पॉइंट है R/S Nomenclature से। ये किन पे लागू होता है? जिनमें एक कायरल कार्बन होता है। अब दूसरे पॉइंट की बात करते हैं। दूसरा जो पॉइंट है वो और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जिस तरह से हमने डीएल Nomenclature में देखा है कि डी और एल का ऑप्टिकल रोटेशन की डायरेक्शन यानी कि ली कंपाउंड का लीवो होना या डेक्स्ट्रो होने से कोई संबंध नहीं है, वैसे ही यहां पर भी आर और एस ये हमें ऑप्टिकल रोटेशन की डायरेक्शन नहीं बताते। आपको कभी ये कंक्लूजन नहीं निकालना है कि जो एनांसियोमर आर है वो प्लस फॉर्म यानी कि डेक्स्ट्रो फॉर्म ही है, और या फिर एस जो फॉर्म है वो माइनस फॉर्म या फिर लीवो फॉर्म ही है। एक्चुअल में आर और एस थ्योरेटिकल चीजें हैं, ये हम लोग मॉलिक्यूल का जो थ्री डायमेंशनल फॉर्मूला देख करके हम लोग असाइन करते हैं। इसका जो ऑप्टिकल रोटेशन की डायरेक्शन होती है स्मॉल एल और स्मॉल डी या फिर प्लस और माइनस डेक्स्ट्रो फॉर्म और लीवो फॉर्म, इनसे कोई संबंध नहीं होता। आर और एस Nomenclature कभी ऑप्टिकल रोटेशन की डायरेक्शन नहीं बताते, उनसे हम ये पता नहीं कर सकते कि कंपाउंड डेक्स्ट्रो है या लीवो है। ये हम हमेशा प्रैक्टिकल करके ही पोलरीमीटर के थ्रू ही निकाल सकते हैं, जैसा कि हमने पिछली वीडियो में बात की हुई है। इसको हम लोग यहाँ इस एग्जाम्पल से भी समझते हैं कि ये जो टू मिथाइल वन ब्यूटेनोल का एनांसियोमर है, ये एनांसियोमर देखिए आर फॉर्म है और ये डेक्स्ट्रो फॉर्म है, और यहां पर इसका ये एस फॉर्म है और लीवो फॉर्म है।
जबकि ये जो कंपाउंड है वन क्लोरो टू मिथाइल ब्यूटेन, इसमें ये जो आर फॉर्म है वो लीवोरोटेटरी फॉर्म है और जो एस एनांशियोमर है वो डेक्स्ट्रोरोटेटरी फॉर्म है। तो इस तरह से आपको पता चल गया होगा कि आर यदि किसी का कॉन्फ़िगरेशन है तो वो लीवो भी हो सकता है और डेक्स्ट्रो भी हो सकता है। इसका लीवो या डेक्स्ट्रो होने से कोई रिलेशन नहीं है। हम कभी भी ये अंदाजा नहीं लगाएंगे कि आर फॉर्म है तो वो डेक्स्ट्रो ही होगी और एस फॉर्म है तो वो लीवो ही होगी। अब हम लोग बात करते हैं R/S Nomenclature की दो स्टेप्स के बारे में। ये जो दोनों स्टेप्स हैं ये आपके सामने हैं। पहली स्टेप जिसे हम लोग प्रायोरिटी रूल भी बोलते हैं, इसमें हम लोग क्या करते हैं, कंपाउंड में जो कायरल सेंटर होता है उस कायरल सेंटर से जो चार ग्रुप्स या एटम्स जुड़े होते हैं उनकी हम लोग प्रायोरिटी असाइन करते हैं, उनको प्रायोरिटी देते हैं कि एक नंबर वन प्रायोरिटी को किसकी है, नंबर टू किसकी है, नंबर थ्री किसकी है और नंबर फोर किसकी प्रायोरिटी होगी। ये प्रायोरिटी देने के लिए हमारे पास कान, इंगोल्ड और प्रीलोग ने रूल्स का एक सेट दिया है जिसे हम लोग बोलते हैं सीआईपी रूल या फिर सीक्वेंस रूल। उन रूल्स के सेट में जो रूल्स हैं, पॉइंट्स हैं, उसके बेसिस पे हम लोग प्रायोरिटी डिसाइड करते हैं। और उस रूल में यह कहा गया है कि जिसकी हाईएस्ट प्रायोरिटी होगी उसे हम नंबर वन प्रायोरिटी देते हैं और जिसकी सबसे कम प्रायोरिटी है, लोएस्ट प्रायोरिटी, उसकी प्रायोरिटी हम लोग फोर्थ रखते हैं। तो इस तरह से पहला स्टेप में हम लोग कायरल सेंटर से जुड़े हुए चारों ग्रुप्स की प्रायोरिटी डिसाइड करते हैं और उसके बाद में हम लोग जो दूसरा स्टेप है वो अप्लाई करते हैं। दूसरा स्टेप है व्यूइंग रूल। व्यूइंग रूल क्या कहता है? व्यूइंग रूल ये कहता है कि प्रायोरिटी डिसाइड करने के बाद में आपको उस कायरल कार्बन को इस तरह से देखना है कि जो लोएस्ट प्रायोरिटी का सब्स्टिट्यूएंट है, लोएस्ट प्रायोरिटी का एटम या ग्रुप है, वो व्यूअर से दूर रहे, वो आपसे दूर रहे, आपकी तरफ फर्स्ट, सेकंड और थर्ड प्रायोरिटी वाले ग्रुप हों। ये आपको यहाँ इस फिगर में समझ में आ रहा होगा। ये देखिए, ये जो फोर्थ प्रायोरिटी वाला ग्रुप है ये डॉटेड लाइन से अटैच है, इसका मतलब है ये देखने वाले से दूर है। और ये जो सॉलिड लाइन वाले हैं एक, दो और तीन, ये देखने वाले की तरफ हैं, देखने वाले आ, के सामने हैं। अब प्रायोरिटी डिसाइड करने के बाद में व्यूइंग रूल आपको पता चल गया कि मॉलिक्यूल को देखना किस तरह से है। फोर्थ प्रायोरिटी वाला ग्रुप देखने वाले से दूर होना चाहिए, व्यूअर से दूर होना चाहिए, ऑब्जर्वर से दूर होना चाहिए या हमसे दूर होना चाहिए। उसके बाद में जो तीन प्रायोरिटी है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, उनका हम लोग पाथ ट्रेस करते हैं। पाथ ट्रेस करने से मतलब है प्रायोरिटी एक से थर्ड प्रायोरिटी, प्रायोरिटी एक से प्रायोरिटी दो और फिर प्रायोरिटी तीन तक हम लोग जाते हैं। और ये जो डायरेक्शन आती है इसे हम लोग नोट करते हैं कि एक प्रायोरिटी से तीसरी प्रायोरिटी वाले ग्रुप तक जाते हुए कौन सी डायरेक्शन आती है। यहाँ पर ये डायरेक्शन मैंने बनाई है, देखिए मैं एक प्रायोरिटी से दूसरी प्रायोरिटी और फिर तीसरी प्रायोरिटी वाले ग्रुप तक गया तो ये डायरेक्शन आई है जिसे मैंने यहाँ अलग से ड्रॉ किया है। ये जो डायरेक्शन है वो कौन सी डायरेक्शन है, क्लॉकवाइज है या एंटी क्लॉकवाइज? आप इसको आ, पहचान गए होंगे कि ये जो घड़ी के जो निडल्स होते हैं उनकी डायरेक्शन है वो इसी डायरेक्शन में घूमते हैं। तो ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन हुई, ये हुई क्लॉकवाइज डायरेक्शन। और जब क्लॉकवाइज डायरेक्शन होती है तो एनांशियोमर का कॉन्फ़िगरेशन होता है आर। जैसा कि आर का मीनिंग क्या है, आर का जो हमने देखा आर जो लेटिन वर्ड रेक्टस से लिया गया है और रेक्टस का मीनिंग क्या होता है, राइट हैंडेड या फिर क्लॉकवाइज। इसी तरह से यदि प्रायोरिटी फर्स्ट से सेकंड और थर्ड वाले, थर्ड प्रायोरिटी वाले ग्रुप तक हम जाते हैं और वो डायरेक्शन यदि एंटी क्लॉकवाइज आती है, इस एग्जांपल में आप देखिए फर्स्ट प्रायोरिटी से सेकंड प्रायोरिटी, सेकंड से थर्ड प्रायोरिटी वाले ग्रुप तक हम गए हैं और डायरेक्शन को मैं यहाँ सेपरेट दिखाता हूँ। ये देखिए ये डायरेक्शन है और ये डायरेक्शन देखिए घड़ी के जो निडल्स होती हैं उनके घूमने की दिशा की ऑपोजिट डायरेक्शन है ये। तो ये हुई एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन जब भी होती है तब मॉलिक्यूल का कॉन्फ़िगरेशन होता है एस। तो ये सेकंड स्टेप थी व्यूइंग रूल, जिसमें हम लोग मॉलिक्यूल को इस तरह से देखते हैं। वापस मैं आपको समराइज कर देता हूं, ये काफी इंपॉर्टेंट है। मॉलिक्यूल को इस तरह से देखते हैं कि फोर्थ प्रायोरिटी का ग्रुप आपसे दूर रहे और देख, देखने के बाद क्या करना है, फर्स्ट और सेकंड और थर्ड प्रायोरिटी वाले ग्रुप्स का पाथ ट्रेस करना है। डायरेक्शन देखनी है कि फर्स्ट से लेके थर्ड तक हम जाते हैं तो वो डायरेक्शन क्लॉकवाइज आ रही है या एंटी क्लॉकवाइज। यदि वो क्लॉकवाइज है तो कॉन्फ़िगरेशन आर होगा, यदि वो एंटी क्लॉकवाइज है तो कॉन्फ़िगरेशन होगा एस। ये हम आ, इस तरह से हम लोग आर और एस नोमेनक्लेचर निकाल सकते हैं। आपको यदि डायरेक्शन निकालने में कंफ्यूजन हो तो आप इस ट्रिक की भी हेल्प ले सकते हैं, जिसमें जो फोर व्हीलर का जो स्टीयरिंग व्हील यहाँ पर दिखाया गया है, यदि हम लोग गाड़ी का राइट टर्न लगाते हैं, राइट टर्न गाड़ी को राइट डायरेक्शन में टर्न करते हैं तो जो डायरेक्शन होगी वो आर कॉन्फ़िगरेशन को बताएगी। ये देखिए गाड़ी का स्टीयरिंग यदि हम लोग इस डायरेक्शन में घुमाते हैं इस तरह से, वापस बताता हूं आपको, इस तरह से घुमाते हैं तो वो राइट टर्न होगा, राइट टर्न होगा तो वो होगी आर कॉन्फ़िगरेशन। यदि वो लेफ्ट टर्न है, ये देखिए यदि वो लेफ्ट टर्न है इस तरह से यदि हम स्टीयरिंग घुमाते हैं तो राइट, लेफ्ट टर्न होगा और वो डायरेक्शन होगी एस। तो इस तरह से आप या तो ये जो डायरेक्शन जब निकालते हैं तब अपने दिमाग में घड़ी की इमेजिन कीजिए कि ये घड़ी के निडल्स की डायरेक्शन में है या उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में है, तो आपको पता लग जाएगा कि मॉलिक्यूल का कॉन्फ़िगरेशन are है या एस है। जो व्यूइंग रूल है उसे आप इस स्लाइड से भी समझ सकते हैं कि फर्स्ट, सेकंड और थर्ड प्रायोरिटी, फर्स्ट से थर्ड प्रायोरिटी वाले ग्रुप तक हम लोग जाते हैं और वो डायरेक्शन यदि क्लॉकवाइज है तो आर होगा और यदि वो डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज है या काउंटर क्लॉकवाइज है तो वो एस होगा। देखना किस तरह से है ये हम पिछली स्लाइड में भी बात कर चुके हैं कि फोर्थ प्रायोरिटी वाला जो ग्रुप है वो क्या होना चाहिए, आपसे दूर होना चाहिए और बाकी तीन आपके सामने होने चाहिए। इसको हम यहाँ इस स्लाइड में भी समझ सकते हैं। ये देखिए यदि ऑब्जर्वर व्यूअर इस तरफ से देख रहा है मॉलिक्यूल तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड प्रायोरिटी वाला उसकी तरफ होना चाहिए और फोर्थ प्रायोरिटी का ग्रुप उससे दूर होना चाहिए। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी वही है। और अब फिर फर्स्ट से लेके सेकंड और थर्ड वाले ग्रुप तक हम लोग जाते हैं और जो भी रोटेशन हमें मिलता है, जो भी डायरेक्शन हमें मिलती है उसको देखते हैं, वो इस तरह की है। और ये क्या है, घड़ी के जो निडल्स रोटेट करती है, घूमती है घड़ी में, उसके ऑपोजिट डायरेक्शन है, तो इसे हम कहते हैं एस कॉन्फ़िगरेशन। और यहाँ यदि हम लोग वन से लेके टू से लेके थ्री तक जाते हैं और इस डायरेक्शन को हम नोट करते हैं, यह यह डायरेक्शन है और यह घड़ी के जो निडल्स हैं उस उनके घूमने की डायरेक्शन में ही है, इसलिए यह क्लॉकवाइज डायरेक्शन हुई, तो यह एनांशियोमर होगा आर। तो उम्मीद करता हूं कि आपको स्टेप वन और स्टेप टू, प्रायोरिटी रूल और व्यूइंग रूल दोनों समझ में आ गए होंगे। और व्यूइंग रूल देखने के बाद किस तरह से हमें पाथ प्रायोरिटी जो वन टू थ्री है उनका पाथ किस तरह से हमें ट्रेस करना है वो भी समझ में आ गया होगा और किस तरह से हमें कॉन्फ़िगरेशन बताना है। Thank you very much. और अगले वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ये जो दोनों स्टेप्स हैं R S nomenclature डिसाइड करने की, व्यूइंग रूल और प्रायोरिटी रूल की प्रायोरिटी किस तरह से डिसाइड करते हैं और प्रायोरिटी डिसाइड करने के बाद में R S nomenclature किस तरह से असाइन करते हैं, इसको फुल डिटेल में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं अगले वीडियो में। आप लोग बने रहिए learning chemistry with S K Verma channel पर। वीडियोस को like कीजिए, subscribe कीजिए और share कीजिए। Thank you, thank you very much.